नमस्कार मैं पंकज दुवे और आप देख रहे हैं सागर टाइम्स नीज़ सागर संभाथ से पूरे बुंदेल खंड साइद देश बिदेश की ताज़ा तरीम खबर है और उनके पीछे का सच पूरी सटीकता एवं निदर्ता के साथ देखने के लिए इस चैनल को अधिक से अधिक लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करें आईए देखते हैं ब्रेकिंग नीज नमस्कार सागर मैं पुलिस को आज बड़ी सफलता मिली है जिया दसल सागर मैं एक बाइक चोर गिरोफ पुलिस के हत्ता चल गया है नमबर प्लेट हटाकर बेचते थे चोरी की बाइक चार आरोपी इस मामले में गरबतार किये गए हैं देशी कट्टा और दो कार्तूस भी जब्त हुए है हम आपको बतादें के सागर मैं सिवेला इंथाला पुलिस ने बाइक चोर गिरोग को दबोचा है आरोपी के कबजे से चोरी की छे बाइक भी जब्त की गए है वहीं एक आरोपी के पास से देशी कट्टा और दो ज़न्दा कार्तूस बरामध हुए है आरूपी चोरी की बाइक की नंबर फिरे ठटा कर बेशती थे गरा को को वोने पोने दामों में बाइक दे देते थे माम ले में चारों आरूपीय से पुलिस लगातार पूच्टाज कर रही है और भी खुलासा हो जगता है फुलिस के अनसार मुकबिर से सूचना मिली थी ये बमौरी तगड़ा पर एक बाइक सवार संद्ग आवस्ता में खड़ा है सूचना मिलने पर पुलिस टीम मौके पर पहुची पुलिस देख बाइक सवार भागने लगा पुलिस ने गेरा बंदी कर आरोपी को दर्दवाचा है बाइक के दस्ताबेश दिखाने का बोला तो नहीं दिखा पाया और तलासी लेने पर बाइक की दिख्गी में बाइक चूरी करने से सम्मंदे औजार वरामद हुए जो कि आप विज्वर्स में देख सकते है पुछ ताच मैं आरोपी ने अपना नाम सुदामा एहरवार अमर बाइच साल नवासी रुसला बताया है ठाने लाकर आरोपी सुदामा से लगातार पूछ ताच की गई जिसमें आरोपी ने बताया है कि उसने अपने साथी जितेंद रहरवार महिस रहरवार डीपक दानक के साथ मिलकर सहर की अलगग अलग स्थानों से बाइक चूरी की है लेकर हम आपको बतादे के आरोपी के बतायानुसार पूलसन ना उसके साथियों की तलासी सुरू की है और कारवाई के दौरान आरोपी जितेंद रहरवार महिस रहरवार को उनके घर रसल्ला से गरपतार किया गया वहीं आरोपी दीपक दानक को ग्राम पथरिया जाट में घेरा बंदी करके पकड़ा गया है तलासी लेने पर आरोपी के कपजे से देसी कट्टा और दो जंदा कार्थिस मिले हैं पुलसन सभी आरोपियों के कपजे से छे जोरी की बाईतें भी जब्त किये हैं हम आपको बताता है कि इस मामले में दो लाग सत्तर हजार की बाहन पुलसन सब्सक्राइब कर दो जंदा कार्थ जब्त किये गया है आरोपियों से अन मामलों को लेकर भी पूछता की जा रही है बड़ा कुलासा और भी आगे हो सकता है लेकिन सर्मनाक सागर हमें इस तरीके का गिरू सकती है और वो भी सागर के आसपास के एरिया में नवास करने वाले ही यह वक्त